Everyone, welcome back to Python tutorials. जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा Error और Exception Handling. ठीक है, आपके लिए हो सकता है ये बिल्कुल नया टॉपिक हो, सो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको इसका हर बेसिक समझ में आए, हम इसका यूज़ क्यों करते हैं और हम इसका फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं अब कोड लिखते समय। ठीक है, सो Error Handling का जैसे कि ये वर्ड बोल रहा है Error Handling, अगर आपके कोड में कोई भी Error आता है तो उसको हैंडल करना, तो उसको संभालना उस टाइम पे क्या है कि फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक तरह का बैकअप प्लान बोल सकते हो। ठीक है, कि अगर आप किसी एग्ज़ाम, कोई एग्ज़ाम राइट कर रहे हो तो लेट से आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, और उसमें आप फेल हो जाते हो, अगर आपके पास कोई बैकअप प्लान नहीं है तो आप बर्बाद हो। ठीक है, तो मोस्टली क्या है कि ये जनरल लाइफ से अगर आप इसको रिलेट करोगे तो इसको एक काइंड ऑफ बैकअप प्लान बोलते हैं, अगर हम फेल हो जाएं तो। तो अगर आप मान लो तैयारी करते करते आपसे कोई एग्ज़ाम ना निकले और आपने, आपके पास गांव में आपकी ज़मीन वगैरह है तो आप खेती कर, कर लोगे। ठीक है, ये हो गया आपका बैकअप प्लान। और नहीं तो आप यूँ कहोगे कि चलो मैं आईएएस की तो तैयारी कर ही रहा था तो एसएससी सीजीएल तो मैं निकाल ही सकता हूँ, तो वो मैं दूंगा आराम से उसको निकाल लूँगा, तो वो आपका बैकअप प्लान हो गया। तो सेम इसी एग्जाम्पल से आप रिलेट करो Python में Error Handling में। तो Python में आपने कोड लिखा, ठीक है, आप फुल कॉन्फिडेंस थे, बट एक टाइम पे आके वो कोड आपका ख़राब हो गया, मतलब आपने कोई ऐसी Error या कोई ऐसी मिस्टेक कर दी जहाँ पे वो कोड क्रैश हो गया। तो उस चीज़ से बचने के लिए, ठीक है, अगर मान लो आपका Error आ भी जाता है तो उस सिचुएशन में आपका जो पूरी एप्लीकेशन है वो क्रैश नहीं होनी चाहिए, बंद नहीं होनी चाहिए। तो आ, पहले तो आपको ये बता देता हूँ कि मैं Error कौन-कौन से टाइप के होते हैं। ओके, now हमारे फ़िलहाल दो प्राइमरी टाइप के एरर्स होते हैं, एक को बोलते हैं कंपाइलेशन टाइम Error, एक होता है रन टाइम एरर्स। तो कंपाइलेशन टाइम एरर्स वो बोलते हैं कि जैसे कि आपने कोड में कोई सिंटैक्स मिस्टेक करी, सिंटैक्स मतलब आपने कोई Error कमिट, Error किया लिखने में, मान लो वेरिएबल्स के नाम को आप इंटीजर से चालू नहीं कर सकते वन टू थ्री से, ठीक है, तो और आपने ऐसे कर दिया तो उसको बोलेंगे आपका कंपाइलेशन Error. लेट से आपने कोई ऐसा फंक्शन को कॉल कर रहे हो जो आपने डिफाइन ही नहीं किया, ओके, आपको आपने लेट से ऐसा फंक्शन मान लो सम को कॉल कर रहे हो और सम है ही नहीं आपके कोड में, एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो इन सब चीज़ों को मतलब ये हमारी मिस्टेक्स हैं, ये सिंटैक्स मिस्टेक्स हैं, तो इन मिस्टेक्स को क्या बोलते हैं, कंपाइलेशन टाइम पे ये Error आ जाता है, मतलब जब भी कंपाइलेशन होती है। तो आपको ये अगर नहीं पता कि कंपाइलेशन कब होती है, इंटरप्रिटेशन कब होती है, पीवीएम कब कोड को एग्जीक्यूट करती है, तो आप मेरा वीडियो देख सकते हो कि how Python works deeply.
तो मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है उस वीडियो में, तो ठीक है। तो अब आते हैं कंपाइलेशन टाइम Error. आपको समझ में आ गया होगा कि आपने सिंटैक्स कोई भी मिस्टेक करी है तो वो कंपाइलेशन टाइम पे आएगी। तो जैसे कि मैंने यहाँ एक एग्जांपल भी दे रखा है आपको, ये देख सकते हो टू नंबर वाला। जैसा कि आप एग्जांपल ये देख सकते हो कि मैंने लिखा है if A is greater than ten print A, और मैंने यहाँ ऊपर ए इक्वल टू लेट से इलेवन लिख दिया, राइट। बट यहाँ पे एक चीज़ देखो कि ए ग्रेटर देन टेन के बाद कोलन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जो डबल कोलन्स होते हैं ना वो बहुत ज़रूरी होते हैं, तो इसी को Python का सिंटैक्स बोलते हैं। तो उस कोलन के बाद पता चलता है कि ये यहाँ पे इफ़ इफ़ वाली जो स्टेटमेंट थी यहाँ पर एंड हो रही है, उसके बाद जो भी इसके अंदर का ब्लॉक है वो लिखा जाएगा। तो अगर आपने वो लगाना भूल गए तो ये क्या होगी आपकी एक सिंटैक्स मिस्टेक, तो ये कंपाइलेशन टाइम पे पता चल जाएगी। नाउ रन टाइम एरर्स पे आते हैं। जो भी एरर्स जितने भी सिंटैक्स चेकिंग में से कंपाइलेशन टाइम में से बच जाते हैं, छूट जाते हैं, उनको बोलते हैं रन टाइम एरर्स। मतलब ऐसे एरर्स जो जब भी कोड रन हो रहा हो उस दौरान आते हैं। स्पेसिफिकली टू बी एग्जैक्ट अगर बोलें तो कोड जब भी रन हो रहा होता है तब वो एरर्स आते हैं। तो जब भी ऐसा कोई भी Error आता है ना, एक सिंगल भी किसी भी वक्त, वहीं पर आपका कोड टर्मिनेट हो जाता है, मतलब आपका कोड बंद हो जाता है। जो आपका प्रोग्राम रन हो रहा था ना वो बंद हो जाएगा वहीं के वहीं। तो उसी चीज़ से बचने के लिए, तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिखा है, लेट से आपने रिजल्ट लिखा, आप ऐसा ऐसा कोड लिखो, अ, मैं आपको उस पर भी करके दिखाता हूँ विजुअल स्टूडियो में। हाँ, तो अगर आप ऐसे लिखो result equal to ten divided by zero, ठीक है, और अब आप इसको प्रिंट कराओ, तो जब आप इस कोड को यहाँ रन करोगे ना, Python ये है error handling, this is in code practice, okay C D. Now ये देखो, ये जो Error आया ना ज़ीरो डिवीज़न Error, ये रन टाइम Error बोलेंगे इसको। जब ये कोड रन हो रहा था, इसने, सीपीयू ने इसको दस को ज़ीरो से डिवाइड करने की कोशिश करी और फिर वहीं पे इसको Error आ गया। तो हुआ ये कि जो ये प्रिंट स्टेटमेंट थी ना, ये एग्जीक्यूट नहीं हुई। तो आप इसके बाद कुछ भी लिख लो, कितना भी कुछ भी डालते रहो। लेट से आपने यहाँ पे ऐसे डाल दिया, आ, मैंने लिखा कोई वेरिएबल लिया नम, ठीक है, नम में मैंने टेन प्लस ट्वेंटी लिखा, ठीक है, और इसको प्रिंट कराने की कोशिश करता हूँ।
अब देखो ये error फिर से आया। ये error कहाँ आया? यहाँ पर एग्जैक्टली। इसकी वजह से जो बाकी का कोड था ना वो एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ। तो समझ रहे हो कितना कितना डेंजरस हो सकता है आपके कोड में ये सब चीज़, अगर error आ जाए और बाकी लाइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जीक्यूट करने के लिए, और वो इसी वजह से वो एग्जीक्यूट ही नहीं होंगी। तो इसीलिए जब भी error आता है तो उसको हैंडल करने की ज़रूरत है, उसको संभालने की ज़रूरत है, आपको एक बैकअप प्लान चाहिए, ठीक है। तो यही वजह है कि हम आपका Error Handling का इस्तेमाल करते हैं किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। ये कोई Python के स्पेसिफिक नहीं है, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। ओके, नाउ अब मैं आपको यहीं पे कोड के थ्रू ही बताता हूँ कि आपको कैसे Error Handling करनी है। तो इसके लिए जो सिंटैक्स होता है, जो इसके लिए आपका सिंटैक्स है वो क्या होगा, एक ट्राई और एक्सेप्ट ब्लॉक होता है। ट्राई एक्सेप्ट, ट्राई में क्या होता है, जो भी कोड आपको लगता है, जो भी आपका कोड है वो आप ट्राई ब्लॉक में डालोगे, और जो भी कोड आपका error होने के बाद आप चाहते हो कि error आने के बाद ये चीज़ प्रिंट हो, क्योंकि देखो जो भी कोड आप ट्राई ब्लॉक में डालोगे error आएगा तो ट्राई उसको संभाल लेगा, ठीक है। ट्राई आपके प्रोग्राम को बंद नहीं होने होने देगा। अभी मैं बिल्कुल सेम प्रोग्राम पहले जैसा लिखता हूँ, ट्राई में लिखता हूँ a a equal to ten divided by zero, ठीक है। अब मैं ए को प्रिंट कराने की कोशिश करता हूँ। नाउ ट्राई हमेशा आता है एक्सेप्ट के साथ। अगर आपने ट्राई ब्लॉक लिखा है ना, ट्राई कोलन फिर उसके अंदर कोड लिखा है, तो उसके बाद एक हमेशा एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब है कि अगर ट्राई, ट्राई का मतलब है कि ये चीज़ ट्राई करो, जैसे कि आईएएस का एग्ज़ाम ट्राई करो, अगर फेल हो गए तो कहाँ खेती करने लग जाओ। ओके, बिल्कुल सेम ऐसे ट्राई, ट्राई ब्लॉक में गया, एक्सेप्ट मतलब खेती करो। यहाँ पे खेती मत करो, यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट डालो और लिखो कि हाँ, इसको आप अगर आपको error को प्रिंट कराना है स्पेसिफिकली कैच करके, यहाँ तो जो प्रिंट हुआ है कोड बंद हो गया तब error प्रिंट हुआ है, ठीक है। अभी क्या है कि आपका कोड बंद नहीं होगा और आपको error भी पता चल जाएगा, तो इसको लिखना है except e, except exception as e, एक्सेप्शन मतलब इसको Error को ही एक्सेप्शन बोलते हैं, जो भी मतलब एकदम से कोई आ, कोई एक्सेप्शनल केस हुआ है, एक्सेप्शनल आपका फेलियर हुआ है, उसी को बोलेंगे एक्सेप्ट। तो आप लिखोगे एक्सेप्ट एक्सेप्शन एज ई, तो उसको कहाँ सेव किया, जो भी एक्सेप्शन अकर किया उसको कहाँ किया, ई के अंदर। जो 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 भी आपका Error है वो ई के अंदर है, तो प्रिंट कराओ ई को। तो आपको स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग भी पता होना चाहिए वैसे तो। सो Error is, क्या Error है आपका, ई। ओके नाउ उसके बाद मैंने एक चीज़ ये भी लिखी थी कि लेट से मैंने कोई नंबर लिया था और नंबर में दस प्लस बीस कर दिया था और उसको प्रिंट किया था, तो ये चल नहीं रहा था। तो ये जो प्रिंट स्टेटमेंट थी चल नहीं रही थी, क्योंकि उस टाइम जैसे ही Error आया कोड बंद हो गया हमारा। अब अब मैंने क्योंकि ट्राई एक्सेप्ट ब्लॉक यूज़ किया तो ये बंद नहीं होना चाहिए, ठीक है। यही ट्राई, यही चीज़ आपको दिखानी थी एग्जैक्टली। तो अब इसको रन करते हैं। नाउ अब देखो आपका जो आपका जो Error है कितनी आसानी से हैंडल हो गया। देखो आपका कोड क्रैश नहीं हुआ और ये तीस प्रिंट भी हो गया। यहाँ पे जो ये लाइन था तो सबसे पहले यहाँ आया, ये हमने कोई इलीगल ऑपरेशन था जो रन टाइम पे फेल होना था, डिवाइडेड बाय ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मैंने प्रिंट किया ए को, तो यहाँ पर ये कोड फेल हुआ। जैसे ये फेल हुआ ना तो ये जाएगा एक्सेप्ट ब्लॉक में, या तीन नंबर पे नहीं जाएगा। तीन नंबर पे क्या करेगा, क्योंकि वो फेल हो चुका है वहाँ पे। फेल होने के बाद जो हैंडल क्या है कि हमारा बैकअप प्लान होगा। अगर आप फेल हो गए एग्जाम में तो बैकअप प्लान एग्जीक्यूट होगा, ना कि उसके बाद के स्टेप्स, ठीक है। कि भाई तुम्हें वर्दी मिल जाएगी, टोपी मिल जाएगी, तुम्हें गाड़ी मिल जाएगी, बंगला मिल जाएगा, वो तब जब तुम एग्ज़ाम पास करोगे जब मिलेगा ना, ऐसे थोड़ी मिल जाएगा। तो अब फेल हो गए हो तो अब खेती पे आ जाओ। तो फेल हो गए तो ये होता है हमारा बैकअप प्लान। इस बैकअप प्लान में यहाँ घुसो, यहाँ घुसने के बाद जो भी आपने प्रिंट स्टेटमेंट डाली है, मैंने इसको as a E E save किया था, जो भी Error था, एक्सेप्ट मतलब एक्सेप्ट एक्सेप्शन, जो भी Error आया है उसको ई में डालना है। ई में डालने के बाद उसको प्रिंट करा लिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ देखो जैसे यहाँ फेल हुआ, Error is आया ना उधर, error is division by zero, ये ई था, ई ये Error था डिवीजन बाय ज़ीरो। आपको पता चल गया कि भाई Error क्या है। नाउ जो आपको एक और लास्ट चीज़ मैं बताना चाहता हूँ वो हो गया आपका फाइनली ब्लॉक। तो ट्राई कैच ब्लॉक तो आपको समझ में आ गया होगा कि ट्राई में अगर कोई Error आता है ट्राई ब्लॉक के अंदर जो भी कोड लिखा है तो वो एक्सेप्ट के अंदर चला जाता है, कोड बंद नहीं होता, तो वो एक्सेप्ट के अंदर चला जाता है, जो भी वहाँ होता है उसको एग्जीक्यूट करता है, फिर आपका प्रोग्राम नॉर्मली आगे बढ़ जाता है। तो ये हमने इतना समझ लिया।
अब आगे बढ़ते हैं, इसमें फाइनली ब्लॉक का क्या मतलब है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है ना, जो आपको यहाँ पर ये देखो, ट्राई में लिखा मैंने प्रिंट एक्स, एक्सेप्ट में लिखा Error अकर्ड। तो अगर ट्राई ब्लॉक में कोई Error आता है तो एक्सेप्ट में जाएगा, बट जो ये फाइनल ऑपरेशन है ना, फाइनली ये हमेशा एग्जीक्यूट होगा। जो भी इसके अंदर होगा ना, जो भी इसके अंदर होगा, whatever inside it, it will always gets executed. अगर ट्राई के अंदर सब कुछ ठीक ठाक चलता है तो एक्सेप्ट के अंदर वो आएगा ही नहीं, इतना आपको पता है। बट फाइनली के अंदर हमेशा आएगा। तो ट्राई के अंदर पहले ट्राई के अंदर जाएगा, फिर अगर Error आया तो एक्सेप्ट के अंदर जाएगा, वरना नहीं जाएगा। और फिर जैसे ही इन दोनों में से इनका अपना मामला निपटा तो फाइनली ये तो हमेशा ही एग्जीक्यूट होगा। तो ये इस तरीके की बात है कि भाई तुम चाहे कुछ भी कर लो, चाहे तुम आईएएस बन जाओ या फिर तुम फेल हो जाओ या कुछ भी कर, कुछ भी बन जाओ, घर वालों की तो गालियाँ पड़नी है तुमको कि ये चीज़ की कमी रह गई, वो चीज़ की कमी रह गई, ठीक है। तो ये इस तरीके का सिस्टम है कि ये तो, ये चीज़ तो होनी ही होनी है, चाहे तुम फेल हो पास हो कुछ भी हो। तो ये ऐसा सिचुएशन है। तो ये ब्लॉक डायग्राम के थ्रू अच्छे से आप समझ सकते हो, क्योंकि शायद आपने ब्लॉक डायग्राम तो हमेशा पढ़े ही होंगे। तो, तो जो ट्राई ब्लॉक था, अगर ट्राई ब्लॉक में Error आता है तो ठीक है, अगर Error आता है येस, तो वो जाएगा एक्सेप्ट में, एक्सेप्ट में। तो एक्सेप्ट को एग्जीक्यूट कराने के बाद वो जाएगा फाइनली में, ठीक है। जो दूसरा पाथ था वो क्या था, ट्राई के बाद Error नहीं आता, नो, ये वाला पाथ, Error नहीं आता तो वो फाइनली में चला जाएगा, ठीक है। तो आपने ये देखा होगा कि अगर Error आए या ना आए, फाइनली में तो जाएगा ही। तो ये था फाइनली का। तो फाइनली में कोई आप ऐसी लाइन डाल सकते हो कि वही मतलब जो हमेशा प्रिंट या फिर जो ऐसा कोड जो हमेशा एग्जीक्यूट होगा ही होगा, चाहे आपका कोड फेल हो पास हो कुछ भी हो, तो वहाँ पे इस तरीके का यूज़ कर सकते हो। तो फाइनली ये चीज़ होती है। सो, इतना ही था इस टॉपिक के अंदर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। एंड, uh, पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, और आगे काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस मैं लेके आ रहा हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.